Hello friends, welcome to civil ki goli YouTube channel. तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे एस जे वी एन की तरफ से यहाँ पर लेटेस्ट रिक्रूटमेंट निकल कर आई है। तो हालांकि इस रिक्रूटमेंट का वीडियो हमने पहले भी बनाया था, लेकिन वो एक शॉर्ट नोटिस था। लेकिन अब इस वीडियो में यहाँ पर कंप्लीट डिटेल यहाँ पर आ चुकी है पूरी तरह से, जो भी यहाँ पर पोस्टें रहेगी। तो यहाँ पर 300 से ज़्यादा टोटल यहाँ पर पोस्टें हैं डिप्लोमा एंड डिग्री इंजीनियर्स के लिए, जिसमें यहाँ पर civil, इलेक्ट्रिक, मैकेनिकल आदि इंजीनियर्स यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। तो इस वीडियो में आगे हम उन्हीं के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, जो भी यहाँ पर पूरी प्रक्रिया यहाँ पर रहने वाली है, एग्जाम पैटर्न, सिलेबस, कैसे आप अप्लाई करें एंड क्या क्या पोस्ट रहेगी उन सब के बारे में। तो फटाफट से शुरू करते हैं वीडियो और बात करते हैं पोस्टों के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखें तो जो ये वैकेंसियाँ निकाली गई है, ये यहाँ पर जो इनका प्रोजेक्ट है अरुणाचल प्रदेश यानी कि अरुणाचल का गवर्नमेंट का जो प्रोजेक्ट इनका चल रहा है उसके हिसाब से यहाँ पर ये रिक्रूटमेंट निकाली गई है, जिसमें यहाँ पर जो टाइम पीरियड है इनका ये थ्री ईयर का टाइम पीरियड इनका रहेगा, जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ये आपकी जॉब रहेगी, जिसमें मिनिमम थ्री ईयर तो आपकी जॉब यहाँ पर रहने वाली है, जिसमें फिर आपकी परफॉर्मेंस एंड वर्क की रिक्वायरमेंट जो भी रहती है उन सभी के आधार पर यहाँ पर टू ईयर के लिए जो है प्रोजेक्ट यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है, यानी कि आपकी पोस्टिंग दो साल के लिए बढ़ाई जा सकती है। तो कुल मिलाकर पाँच साल के लिए आपको यहाँ पर जो है जॉब का मौका मिलेगा। तो पोस्टों की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर civil, mechanical and electric environment आदि इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर वैकेंसियाँ रहेगी। इसके साथ साथ और भी काफ़ी वैकेंसियाँ हैं। civil इंजीनियर्स के लिए देखें तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी यहाँ पर है, जिसमें टोटल 75 वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास civil इंजीनियरिंग से फुल टाइम डिग्री यहाँ पर होनी चाहिए, तो आप इसमें एलिजिबल है। साथ ही साथ यहाँ पर जो एज आपकी रहनी चाहिए वो मैक्सिमम यहाँ पर तीस साल की एज यहाँ पर आपकी रहेगी। टर्म्स कंडीशन इसमें अलाउ है, जैसे कि यहाँ पर जो भी गवर्नमेंट की गाइडलाइन के हिसाब से रिलैक्सेशन वगैरह रहते हैं वो सभी इसमें है। बाकी जो बेसिक एज है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि तीस साल की एज यहाँ पर रहेगी। इसके साथ ही आप यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जैसा कि यहाँ पर तीनों ब्रांचों के लिए यहाँ पर ये क्या नाम डिग्री आपको चाहिए ही है। इसके अलावा यहाँ पर जो आगे जो पोस्ट है आपको फील्ड ऑफिसर की पोस्टें भी यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो फील्ड ऑफिसर की पोस्ट में भी यहाँ पर आप देखें तो अलग अलग ब्रांच वाइज, कैटेगरी वाइज आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। जिसमें यहाँ पर देखें सेफ्टी में यहाँ पर जो फील्ड इंजीनियर की जो वैकेंसी है इसमें यहाँ पर civil, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिक जैसे यहाँ पर सभी ब्रांच इसमें अलाउ है। तो यहाँ पर कोई भी ब्रांच वाला जो है सेफ्टी वाली जो इसमें कैटेगरी है इसके लिए अप्लाई यहाँ पर कर सकता है। तो इसके हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ भी आपके पास फोर पोस्टें हैं और इसमें भी यहाँ पर आपकी जो है अप्लाई करने की अपॉर्चुनिटी खुली है आपके लिए।
जिसमें डिग्री के साथ साथ ही डिप्लोमा वाले भी यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो कुल मिला के यहाँ पर जो सेफ्टी वाली पोस्ट के लिए, फील्ड इंजीनियर की पोस्ट के लिए डिग्री डिप्लोमा वाले दोनों यहाँ पर एलिजिबल यहाँ पर रहेंगे। इसके अलावा आर्किटेक्चर भी यहाँ पर जो है अलाउ इसमें रहेंगे अपनी डिग्री के साथ। तो इसमें बात करें यहाँ पर सैलरी की, तो यहाँ पर जो फील्ड इंजीनियर एंड ऑफिसर्स की सैलरी है यहाँ पर साठ हज़ार रुपये की फ़िक्स आपको सैलरी मिलेगी। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया आपकी यहाँ पर अच्छी सैलरी है। तो उस हिसाब से आप बिल्कुल भी यहाँ पर जॉब का चांस मिस ना करें। एलिजिबल रहते हैं तो तुरंत से आप जो है फटाफट इसके लिए यहाँ पर अप्लाई करें। साथ ही साथ यहाँ पर जो है सैलरी में इंक्रीमेंट वगैरह का भी इन्होंने पूरा यहाँ पर स्लैब दिया हुआ है, तो आगे आपकी सैलरी भी टाइम से टाइम यहाँ पर जो है बढ़ती रहेगी, जो कि इस हिसाब से आपकी परफॉर्मेंस के आधार पर तीन, चार एंड पाँच परसेंट के हिसाब से इसमें रहेगी। तो पोस्टों की यहाँ पर बात करें तो जो कैटेगरी वाइज पोस्टें हैं, रिजर्व कैटेगरी वाइज, उसके हिसाब से यहाँ पर ये डिवाइडेशन है। तो ये चीज़ें आप यहाँ पर अप्लाई करने से पहले एक बार देख सकते हैं किस तरह से कौन सी कैटेगरी में कौन सी पोस्टें आती है और आप कौन सी कैटेगरी में यहाँ पर आते हैं, तो उस हिसाब से ये फॉर्मेट एक बार आप देख लें। बाकी यहाँ पर वही पीडब्ल्यूडी कैटेगरी आदि से संबंधित जो फॉर्मेट रहता है कि कौन लोग एलिजिबल किस तरह से रहते हैं, उनकी चीज़ें यहाँ पर दी गई है। साथ ही साथ एज में रिलैक्सेशन संबंधित guideline government terms and condition के हिसाब से आपको देखने को मिल जाएगी। तो अब बात करते हैं यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की कि सिलेक्शन आपका कैसे होगा। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखें कि सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर जो है basic on computer based test पर होगा, प्लस यहाँ पर जो है group discussion and personal interview. तो यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर test, interview and group discussion के आधार पर यहाँ पर टेस्ट होगा, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो होगा उससे यहाँ पर 75% मार्क यहाँ पर लिए जाएंगे। इसके अलावा 10% वेटेज यहाँ पर ग्रुप ग्रुप डिस्कशन एंड यहाँ पर जो है फिफ्टीन परसेंट मार्क जो है वो यहाँ पर लिए जाएंगे आपके इंटरव्यू से। तो इस तरह से यहाँ पर जो अलग अलग इन्होंने मतलब वेटेज के हिसाब से फॉर्मेट सेट किया हुआ है, जिसमें पिचहत्तर प्लस पंद्रह प्लस दस के हिसाब से जो है यहाँ पर जो वेटेज रहेगा, इसी में से आपको फिर यहाँ पर नंबर मिलेंगे आपकी परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, और उसके आधार पर ही फिर यहाँ पर जो है फाइनल सिलेक्शन होगा जो भी आपके नंबर रहते हैं उसके हिसाब से। बाकी यहाँ पर जो सेंटर्स है, सेंटर्स की लिस्ट यहाँ पर इन्होंने दे रखी है, आप अपनी अपनी सुविधा के अनुसार जब भी फॉर्म भरते हैं तो उसके हिसाब से आप इसमें सेलेक्ट कर लेना। अब बात करते हैं यहाँ पर जो एग्जाम का पैटर्न एंड सिलेबस रहेगा उसकी, तो यहाँ पर दो पार्ट में यहाँ पर पेपर है, जिसमें टोटल जो है पहले पार्ट में यहाँ पर 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, जो कि यहाँ पर आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होंगे, यानी कि आपकी जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उससे संबंधित क्वेश्चन जो है यहाँ पर आपकी ब्रांच हो गई, जैसे आपका खुद का सब्जेक्ट है उनसे पूछे जाएंगे। बाकी पार्ट टू के अंदर यहाँ पर 30 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि यहाँ पर <clears throat> आपके नॉर्मल से क्वेश्चन हो गए, यहाँ जनरल एप्टीट्यूड वगैरह, जनरल नॉलेज वगैरह आदि से संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन रहेंगे। तो टोटल यहाँ पर जो है 150 नंबर के 150 क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे। बाकी सिलेबस वगैरह जो भी आएगा उसके बारे में आपको जल्द ही अपडेट कर दिया जाएगा, अगर कभी इसका जो भी फुल डिटेल में सिलेबस आता है इसका तो। तो यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं, जो आपने यहाँ पर मार्किंग वगैरह का ये जो फॉर्मूला देखा किस तरह आप इसमें जो है देख सकते हैं, सारा इन्होंने दे रखा है पहले ही। तो इसमें आगे बात करें हम प्रोजेक्ट की, तो जैसा कि आपने पहले भी देखा कि प्रोजेक्ट इनका ये अरुणाचल प्रदेश का है। इस हिसाब से जो है आपकी यहाँ पर ज्वाइनिंग होगी वो अरुणाचल प्रदेश प्रोजेक्ट के अंतर्गत वहीं पर यहाँ पर की जाएगी। कैंडिडेट यहाँ पर जो है डिग्री में ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर अलाउ है, आप किसी भी स्टेट से हो आप यहाँ पर जो है अप्लाई इसमें कर सकते हैं। बाकी कॉन्ट्रैक्ट वगैरह की चीज़ें हमने पहले भी यहाँ पर बात कर ली जो भी यहाँ पर रहती है। बाकी डॉक्यूमेंट से संबंधित बेसिक से डिटेल यहाँ पर दी गई है, जैसे कि आपको एन ओ सी यहाँ पर लानी होगी, एक्सपीरियंस से आप लगा रहे हैं। बाकी ऐसी ऐसी बेसिक चीज़ें जो एग्जाम से संबंधित होती है उनकी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो बाकी अब बात करते हैं फीस की, तो यहाँ पर छह सौ रुपये की फीस यहाँ पर आपको पे करनी होगी। बाकी यहाँ पर S T S C P W D candidate को कोई भी फीस यहाँ पर नहीं देनी है। तो इस तरह से जो है आप इन चीज़ों को देखकर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको इनकी ऑफिशियल Website पर जाना होगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या आप डायरेक्ट भी विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर वही बेसिक सी चीज़ें होती है जो आपको चाहिए होती है, नाम, मोबाइल नंबर, मेल आईडी जैसी सामान्य चीज़ों से आपको जो है इसमें सीधा अप्लाई करना है। बाकी आप जो फॉर्मेट एंड साइज़ के वगैरह साइज़ वगैरह के लिए आप इनकी Website को जो है अच्छी तरह से पूरी तरह से यहाँ पर देख लें, उस हिसाब से अपने डॉक्यूमेंट्स आप रेडी रखें। डेट्स की बात करें यहाँ पर तो अट्ठारह नौ दो हज़ार तेईस को एप्लीकेशन ओपन होगी जो कि नौ दस दो हज़ार तेईस तक चलेगी। तो इसके हिसाब से आप देखकर अप्लाई कर सकते हैं। तो आगे बात करें हम यहाँ पर इसी तरह से जो डिप्लोमा वाले हैं, तो डिप्लोमा वालों के लिए अगर हम देखें यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए भी यहाँ पर जो है सारी की सारी प्रोसेस यहाँ पर सेम रहने वाली है, जॉब से रिगार्डिंग एंड जो भी यहाँ पर है। तो यहाँ पर जो वैकेंसी है टोटल यहाँ पर आप देख सकते हैं civil इंजीनियर के लिए नब्बे वैकेंसी है। इसमें आपके पास फुल टाइम डिप्लोमा यहाँ पर होना चाहिए civil इंजीनियरिंग से। इसी तरह से इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल वाले भी अगर इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो उनके पास भी उसी फील्ड से आपका जो है यहाँ पर डिप्लोमा होना चाहिए, उसके हिसाब से आप यहाँ पर अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर भी आपको जो है field officer and field engineer की वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिलेगी, जो कि यहाँ पर junior field engineer, junior field officer की वैकेंसी यहाँ पर रहेगी। तो आप इसमें भी एलिजिबल रहते हैं तो अप्लाई यहाँ पर जो है कर सकते हैं। तो इसमें अगर हम बात करें सैलरी की, तो यहाँ पर जो आपको सैलरी मिलेगी टोटल फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर सैलरी मिल जाती है। एज इसके अंदर भी वही मैक्सिमम तीस साल की रहेगी, तो आप उस हिसाब से देखकर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी जो सैलरी वगैरह बढ़ने करने का सिस्टम है सारा यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए भी यहाँ पर रहेगा। कैटेगरी वाइज ब्रेकअप यहाँ पर वैकेंसी वगैरह दिया गया है, तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अलग अलग कैटेगरी वाइज कौन कौन से लोगों के लिए यहाँ पर ये वैकेंसियाँ निकाली गई है।
बाकी एज में रिलैक्सेशन वगैरह के फॉर्मूले जो भी यहाँ पर रहते हैं गवर्नमेंट टर्म्स कंडीशन के हिसाब से, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा यहाँ पर केवल, यहाँ पर किसी तरह का कोई भी जो है इंटरव्यू वगैरह नहीं होगा। तो ये यहाँ पर स्पेशल चीज़ है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो डिप्लोमा वाले हैं इनके लिए डायरेक्ट यहाँ पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और उसी के आधार पर कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे। तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान से देख लें। Document verification and computer test के आधार पर जो भी एलिजिबल यहाँ पर पाए जाते हैं वो यहाँ पर डायरेक्ट सेलेक्ट किए जाएंगे। इसके जो सेंटर्स हैं यहाँ पर ये अरुणाचल प्रदेश, आसाम, ये मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, सिक्किम, मणिपुर आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर एक स्पेशल चीज़ और है कि डिप्लोमा वाले में यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट जो है एलिजिबल यहाँ पर नहीं रहेंगे। तो उसके लिए यहाँ पर कुछ स्पेशल जो कैंडिडेट है वही यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं। डिप्लोमा में ओनली फॉर ये जो स्टेट यहाँ पर इन्होंने दे रखे हैं, जिसमें आप दोनों ही जूनियर इंजीनियर एंड ऑफिसर्स की पोस्ट के लिए यहाँ पर जो एलिजिबल कैंडिडेट है वो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, आसाम, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा एंड सिक्किम वाले हैं। तो ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं ज़रूर। यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट्स एलिजिबल नहीं है, ये चीज़ आपके देखने लायक है, तो ये आप ज़रूर से यहाँ पर नोट कर लें। तो टेस्ट पैटर्न की यहाँ पर बात करें तो इसके जो टेस्ट था यहाँ पर भी टू पार्ट में होगा, जिसमें एक तो सत्तर क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाएंगे आपके डिसिप्लिन यानी आपके सब्जेक्ट वगैरह से संबंधित, बाकी तीस क्वेश्चन जो है यहाँ पर <clears throat> जनरल एप्टीट्यूड से संबंधित यानी कि वही सामान्य ज्ञान वगैरह जैसे रहेंगे नॉर्मल से, वो यहाँ पर पूछे जाएंगे। एंड यहाँ पर वही जो पासिंग मार्क मिनिमम रहने चाहिए उनकी जानकारी यहाँ पर दी गई है, फोर्टी परसेंट एंड फिफ्टी परसेंट, तो वो चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। बाकी अप्लाई आपको वैसे ही ऑनलाइन जाकर ऑनलाइन मोड से करना होगा, जिसके लिए आपको अपनी मेल आईडी, सारी चीज़ें, मोबाइल नंबर आदि आपको अच्छे से कैरी आपको करने हैं, ताकि एडमिट कार्ड वगैरह जो भी डाउनलोड करने में दिक्कत ना आए। बाकी एनओसी वगैरह जो भी यहाँ पर बेसिक सी डिटेल्स होती है उन सभी के साथ आप यहाँ पर डायरेक्ट जाके अप्लाई कर दें। तो इसमें अप्लाई करने के लिए जो फीस रहेगी वो यहाँ पर तीन सौ रुपये की फ़ीस यहाँ पर आपको देनी पड़ेगी, जिसमें भी यहाँ पर S T S C candidate के लिए कोई प्रकार की फ़ीस नहीं है। आप अप्लाई करेंगे जब भी ऑनलाइन तो वहीं से जो है आपको यहाँ पर ऑनलाइन मोड से फ़ीस पे कर देनी है। फ़ीस के जो भी माध्यम है सारे आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। अप्लाई आपको कैसे करना है, अप्लाई करने के लिए आपको वही आपके जो मेन मतलब डॉक्यूमेंट्स वगैरह जो भी होते हैं सारे आपको कलेक्ट करके आपके पास होने चाहिए। अगर आपको एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट भी यहाँ पर ज़रूर लगाएं, अगर नहीं है तो भी आप इसमें जो है एलिजिबल रहेंगे, अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो है फॉर्मेट एंड जो भी यहाँ पर इन्होंने साइज वगैरह दे रखी है उन सभी को आप अच्छी तरह से देखकर अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लें और उसी के बाद जो है यहाँ पर आप अप्लाई करें, ताकि एंड टाइम पे किसी तरह की कोई भी आपको दिक्कत ना आए। यहाँ पर भी डेट्स वही अट्ठारह नौ दो हज़ार तेईस से जो है पोर्टल शुरू हो जाएगा अप्लाई करने के लिए एंड नौ दस दो हज़ार तेईस तक आपको इसमें अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हैं अट्ठारह नौ से लेके नौ दस तक आप इसमें अप्लाई करेंगे। तो ये डेट्स वगैरह का अच्छे से यहाँ पर ध्यान रखें।
तो ठीक है फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने यहाँ पर दोनों डिग्री डिप्लोमा वाले दोनों नोटिफिकेशन के बारे में यहाँ पर कंप्लीट यहाँ पर बात की है। तो फिर भी आपके मन में कोई डाउट रहता है यहाँ पर तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम के लिए। बाकी दोनों नोटिफिकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके और अपने अनुसार इसमें पूरी जानकारी आप चेक कर सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह से न्यू जॉब अपडेट एंड वैकेंसियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को एंड बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।